दोस्तों नमस्कार, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। आज से हम Microsoft Office tutorial in Hindi शुरू करने जा रहे हैं, जिसकी ये फर्स्ट वीडियो है। इस वीडियो में हम देखेंगे Microsoft OFFICE का इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले समझते हैं कि Microsoft OFFICE क्या है। Microsoft OFFICE एक पैकेज का नाम है जिसमें बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं, जैसे कि Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Access वगैरह। और ये इतना एसेंशियल पैकेज है, इतने एसेंशियल सॉफ्टवेयर्स हैं कि इसके बगैर कोई भी कंप्यूटर का कार्य अधूरा होता है। चाहे वो कोई भी ऑफिस हो, कोई भी कंपनी हो या इंडिविजुअल कोई पीसी हो, उसमें MS OFFICE ज़रूर रहता है। क्योंकि जैसे MS WORD को ले लीजिए आप, MS WORD की ज़रूरत हर आदमी को पड़ती है, हर इंडिविजुअल पर्सन को पड़ती है, कंपनी को पड़ती है, या किसी भी दुकान को, किसी भी ऑफिस में काम करने वाले व्यक्ति को, एम्प्लॉयज़ को, हर किसी को इसकी रिक्वायरमेंट होती है। वैसे ही EXCEL है data analysis के लिए और presentation के लिए पावर पॉइंट। तो ये इतना एसेंशियल पैकेज है MS OFFICE की हर कंप्यूटर में आपको ये मिल जाएगा। इसको बनाने वाली कंपनी का नाम है Microsoft कंपनी। आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, इसके मालिक हैं Bill Gates। और ये सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी है। इसका जब सबसे फेमस सॉफ्टवेयर है वो है Microsoft विंडोज़, जो कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, और इसी ने Microsoft OFFICE को बनाया है। ऑफिस से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं उन काम को कंप्लीट करने के लिए जो जो पैकेजेस होते हैं, सॉरी जो जो एप्लीकेशंस होते हैं उनका एक पैकेज बनाया गया है जिसको बोलते हैं M S Office. M S for Microsoft and Office for office use के लिए जो भी एप्लीकेशंस रिक्वायर्ड हैं वो चीज़ इसमें रखे गए हैं। दूसरा हम देखते हैं use of M S Office. Microsoft का यूज़ कहाँ कहाँ होता है और आ, क्यों होता है। तो सबसे पहले इसका यूज़ documents बनाने में होता है, जिसके लिए MS WORD यूज़ किया जाता है। data analysis के लिए होता है, इसके लिए EXCEL यूज़ किया जाता है। presentation के लिए होता है, इसके लिए पावर पॉइंट यूज़ किया जाता है। और database के लिए होता है, जिसके लिए एक्सेस यूज़ किया जाता है। एप्लीकेशंस कौन कौन से हैं Microsoft OFFICE के? तो सबसे पहला जो इसका एप्लीकेशन है वो Microsoft WORD है, जो documents बनाने के काम आता है। documents का मतलब होता है जिसमें हम पैराग्राफ्स लिखते हैं। पैराग्राफ से रिलेटेड जो भी फॉर्मेटिंग्स हैं, हेडिंग्स हैं, स्टाइल्स हैं और टेक्स्ट है, फ़ॉन्ट है, फ़ोन के कलर्स हैं, इस तरह के जो भी काम होते हैं उसको MS WORD में किया जाता है। जैसे आपको किसी को लेटर लिखना है, कोई थीसिस लिखनी है, कोई बुक्स लिखनी है, या आपको कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें आपको पैराग्राफ्स की ज़रूरत पड़ती है, इस तरह की चीज़ों को documents बोलते हैं और documents बनाने के लिए Microsoft WORD का प्रयोग किया जाता है। MS OFFICE का दूसरा सबसे अहम एप्लीकेशन है Microsoft Excel. Microsoft Excel data analysis के काम आता है, जहाँ पर आंकड़ों को हमको इकट्ठा करना हो। आंकड़ा मतलब जिसको हम टेबुलर फॉर्म में आ, लिखना पड़ता है, हमको रो और कॉलम में लिखना पड़ता है और उनकी गणना करनी होती है, उसको एनालिसिस करना होता है। उस तरह के काम के लिए Microsoft EXCEL का उपयोग किया जाता है। बड़ी बड़ी कंपनियां आज data analysis के लिए, अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए MS EXCEL का उपयोग करती हैं। तीसरा जो इसका एप्लीकेशन है Microsoft OFFICE का, वो है POWERPOINT, जो कि एक presentation बनाने के काम आता है। जैसे आप presentation अभी देख रहे हैं वीडियो में, ये इस टाइप का presentation बनाने के काम आता है। इसका मतलब ये है कि जैसे आपका कोई दिमाग में कोई आइडिया है जो आप शेयर करना चाहते हैं लोगों को, उसका presentation बना सकते हैं। आपके सपोज़ आप कोई कंपनी में काम करते हैं, कोई प्रोडक्ट्स आ रहा है तो प्रोडक्ट्स के फीचर्स को अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहते हैं सिस्टमेटिक रूप से, तो आप presentation बना सकते हैं। या कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, जहाँ भी आप, यानी जिस जहाँ पर आपको presentation देनी होती है किसी चीज़ के बारे में, तो presentation बनाने के काम आता है POWERPOINT। चौथा जो इसका महत्वपूर्ण एप्लीकेशन है वो है Microsoft ACCESS. Microsoft ACCESS एक database मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है जिसमें हम database को मैनेज करते हैं। database आज हर जगह पर रिक्वायर्ड है, चाहे आप कंपनी में काम कर रहे हो तो कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके database होते हैं, स्कूल्स में, कॉलेज में स्टूडेंट्स के हो सकते हैं, या अदर कहीं भी आप आ, काम करते हैं तो वहाँ पर database आपको मिल ही जाएगा। तो database मैनेजमेंट के लिए Microsoft ACCESS का उपयोग किया जाता है। इसके बाद देखते हैं Microsoft OFFICE के वर्जन्स कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहला वर्जन 2003 है, जो एडवांस वर्जन है। इस 2003 से भी पहले इसका वर्जन था, वो आज आ, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है उसका वर्जन कौन सा था, लेकिन जो सबसे आ, पहला जो एडवांस वर्जन आया इसका वो 2003 था। ये मेनू बेस्ड था और इसमें बेसिकली जो शुरुआती दौर पे जो रिक्वायर्ड थे, जो फंक्शंस, जो Microsoft OFFICE में जो आ, काम के जो फंक्शंस थे उसको इनिशियली तौर पे इसमें इंक्लूड किया गया था। इसके बाद इसका एडवांस वर्जन आया 2007 में।
2007 टेबुलर फॉर्म टैब्स फॉर्मेट में था, इसको 2003 में जो मेनू फॉर्मेट था उसको रिप्लेस करके टैब फॉर्मेट में डिज़ाइन बनाया गया और कुछ फंक्शंस इसमें नए जोड़े गए। और उसके बाद आया 2010, उसके बाद 2013 और उसके बाद 2016 और अभी लेटेस्ट 2019। वर्जन्स क्या होते हैं? वर्जन्स का मतलब होता है जैसे आप कोई भी नया प्रोडक्ट तैयार करते हैं, नया सॉफ्टवेयर तैयार करते हैं, पहली बार जब आप उसको मार्केट में लॉन्च करते हैं तो यूज़र्स आप उसको मार्केट में यूज़ करते हैं और देखते हैं कि वो सॉफ्टवेयर कैसा फंक्शन करता है, कैसे क्या-क्या फीचर्स हैं उसमें, और उसके हिसाब से वो देखते हैं अपना उसमें और क्या चीज़ नया ऐड होना चाहिए। तो जो भी कंपनी सॉफ्टवेयर को बनाती है वो अपने यूज़र से फीडबैक लेती है और अपना खुद रिसर्च करती है और नए फीचर्स उसमें जोड़ते जाती है। तो दो-तीन साल बाद में जो नए फीचर्स जुड़ करके फिर दो-तीन साल बाद वो कंपनी उसी सॉफ्टवेयर को आ, फिर से लॉन्च करती है मार्केट में, तो वो उसका नया वर्जन कहलाता है। उसी तरह से वो धीरे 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 डेवलप होते होते रहता है। तो सॉफ्टवेयर कभी भी ख़त्म नहीं होता है। सॉफ्टवेयर में हमेशा इन्हेंसमेंट और उसमें इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश हमेशा रहती है, वो हमेशा अपग्रेड होते रहता है और उसके नए नए वर्जन्स आते रहते हैं। तो इस प्रकार आज इस वीडियो में हमने देखा Microsoft OFFICE का इंट्रोडक्शन, जिसमें Microsoft OFFICE बनाने वाली कंपनी कौन सी है, Microsoft कंपनी है जिसके ऑनर हैं Bill Gates. Microsoft OFFICE का यूज़ क्यों होता है documents बनाने में, data analysis के लिए, presentation के लिए, database के लिए। और Microsoft OFFICE जो कि एक पैकेज है उसमें कौन-कौन से एप्लीकेशंस हैं, तो Microsoft WORD है, EXCEL है, POWERPOINT है, एक्सेस है और भी हैं, लेकिन ये सबसे ज़्यादा एसेंशियल सॉफ्टवेयर हैं। और उसके बाद हमने देखा Microsoft OFFICE के अभी तक के कितने वर्जन्स मार्केट में आ चुके हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Microsoft OFFICE से रिलेटेड हम अच्छे अच्छे वीडियोस लाते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे Microsoft EXCEL के बारे में, उसके बारे में पूरा डिटेल पढ़ेंगे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन की घंटी दबाइए, बेल आइकॉन को दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी जैसे ही मेरा नया वीडियो आता है तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। और लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.